नमस्कार, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जिनका नाम सी अक्षर से शुरू होता है उनके लिए 2023 से 2038 तक का समय कैसा रहेगा, आने वाले 16 वर्षों में आपके जीवन में क्या-क्या होने वाला है। वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। वीडियो के लास्ट में आपके आने वाले वर्षों का एक टोटका है तो आपको उसे भी सुनना है और आजमाना है, आपका समय बदल जाएगा। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, आने वाले वर्षों में आपके जीवन के लगभग हर क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा परिवर्तन होने वाला है। उसमें से कुछ परिवर्तन आपके पक्ष में होगा, कुछ क्षेत्रों में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा और आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आप में से जो भी लोग आने वाले वर्ष में कारोबार करते हैं, खुद का काम करते हैं, तो कारोबार के क्षेत्र में आपका जो फैसला करने का क्षमता होता है वो कहीं ना कहीं कमज़ोर हो जाएगा। कोई महत्वपूर्ण फैसला करने में आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो आपका सपोर्ट ज़्यादा नहीं देगा, क्योंकि राहु देवता जो हैं वो आपको कमज़ोर बना देंगे। आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है उसको वो ज़्यादा मजबूत नहीं होने देंगे। तो आने वाले वर्षों में आपको अपने कॉन्फिडेंस लेवल पर बहुत ज़्यादा काम करना होगा। जिन चीज़ों से आपको खुशी मिलता हो, जिन चीज़ों से आपको मानसिक शांति मिलता हो, आपको ऐसे काम को करने का प्रयास करना होगा, क्योंकि आपको मानसिक शांति की आवश्यकता आने वाले वर्षों में बहुत ज़्यादा होगी। अगर मानसिक रूप से आप खुश नहीं रहेंगे, मानसिक शांति की प्राप्ति आपको नहीं होगी, तो किसी भी काम को करने में आप ज़्यादा सफल नहीं होंगे और आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। आप आने वाले वर्षों में छोटी-मोटी बातों पर प्रतिक्रिया बहुत देंगे, यानी बातों को इग्नोर करना, नज़रअंदाज करना आपसे ज़्यादा नहीं हो पाएगा। और इस कारण से क्या होगा, जो आपके करीबी लोग होंगे उनके साथ में आपका संबंध बिगड़ जाएगा। छोटी-मोटी बातों पर आपका मनमुटाव हो जाएगा, करीबी लोगों के साथ में ईर्ष्या द्वेष का भाव उत्पन्न हो जाएगा, जो कि सबों के साथ में आपके संबंध को बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना देगा। मित्रों, अगर आप कामकाज करते हैं, नौकरी करते हैं, तो उन्नति आपकी होगी। ऐसा नहीं है कि आने वाले वर्षों में आपकी उन्नति नहीं होगी, आपकी उन्नति होगी, लेकिन कभी-कभी राहु देवता और केतु ये दोनों आपको परेशान करेंगे। नौकरी के क्षेत्र में आपका जो पद होगा तो पद में उन्नति होगी, जो आपका सैलरी होगा, जो तनख्वाह होगा, उसके बढ़ने की संभावना भी बहुत ज़्यादा रहेगी। लेकिन आपको जल्दबाजी करने से बचना होगा। किसी भी काम को करने में आपको जल्दबाजी नहीं करना है। अगर कोई भी काम करना है तो काम को करेंगे, ऐसा नहीं है कि काम को नहीं करना है। काम को तो हर हाल में करना है, लेकिन उसके बारे में सारी बातों को पता करना है, उस काम को समझना है कि इस काम को करने से मुझे क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, या इस काम को करने से मेरे जीवन में क्या-क्या परिवर्तन होगा।
इन बातों पर आपको ध्यान देना होगा, विचार करना होगा और उसके बाद ही आप किसी भी प्रकार का कोई भी फैसला करें, क्योंकि अगर आप अधीर हो जाते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। आप में से जो भी लोग धैर्यवान होंगे, धैर्य के साथ में कोई भी काम करेंगे, उनको आने वाले वर्षों में बहुत फ़ायदा मिलेगा। वो जो भी काम करते होंगे उस काम के क्षेत्र में उनकी तरक्की बहुत ज़्यादा होगी, उनको जो परिणाम मिलेगा तो उस परिणाम से आप बहुत ज़्यादा खुश होने वाले हैं। लेकिन आपका जो पारिवारिक जीवन है वो कहीं ना कहीं कमज़ोर होगा। अपने घर वालों से आप दूर रहेंगे और छोटी-मोटी बातों पे आपके परिवार के जो लोग होंगे वो आपसे कुपित हो जाएंगे। छोटी-मोटी बातों पर वो आप पे क्रोध करना शुरू कर देंगे और आप भी अपने परिवार वालों की बातों को ज़्यादा महत्व नहीं देंगे। और इस कारण से क्या होगा कि परिवार का जो माहौल होगा वो कहीं ना कहीं ख़राब हो जाएगा और यह आपके आने वाले वर्षों के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। आप में से जो भी लोग अब तक कुंवारे हैं तो आने वाले वर्षों में विवाह की संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। भगवान शनि और गुरु बृहस्पति ये दोनों आपके ऊपर में आशीर्वाद बनाए रखेंगे और इन दोनों के सपोर्ट से, इनके आशीर्वाद से आप दाम्पत्य जीवन में प्रवेश करने वाले हैं और आपका दाम्पत्य जीवन या आपका प्रेम जीवन भी बहुत ज़्यादा बेहतर होगा और आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। अब जानते हैं आपके उपाय के बारे में। उपाय बहुत ज़्यादा आसान है। आपको प्रत्येक शनिवार के दिन सुंदरकांड का पाठ करना है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आने वाले वर्षों में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। मित्रों, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो बस हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी। धन्यवाद। राधे राधे।